हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा, आपके पास Redmi, Xiaomi, Poco का कोई सा भी डिवाइस हो, उसमें आप डाटा की लिमिट कैसे सेट कर सकते हो Hotspot डाटा की। जैसे कि आप कभी यार दोस्त को Hotspot दे रहे हो तो वो डाटा का ही पता यूज़ भी ज़्यादा कर सकता है, तो मूवी वगैरह कुछ डाउनलोड कर ले तो आपके तो प्रॉब्लम हो जाती है कि डाटा ज़्यादा यूज़ हो जाता है। तो अपनी सेफ्टी के लिए आप अपना डाटा की लिमिट सेट करके उसको दे सकते हो। उसके बाद में क्या होगा, ऑटोमेटिकली आप उनका वाईफाई ऑफ हो जाएगा, आपका Hotspot ऑन हो जाएगा। जितनी आप डाटा की लिमिट दोगे उतना वो यूज़ कर लेगा, उसके बाद में ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके डिवाइस की सेटिंग में जाना है। ठीक है, उसके बाद में आपको क्या करना है, कनेक्टिंग एंड शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा। किसी किसी डिवाइस में कनेक्टिंग शेयरिंग का होता है, किसी किसी में पोर्टेबल Hotspot का ऑप्शन यहाँ पर ही सेटिंग में ही आपको देखने को मिल जाता है। किसी में उसमें फीचर्स होता है और किसी में ये फीचर्स इसमें होता है। तो सेम ही प्रोसेस है, कुछ भी इसमें अलग नहीं है। तो आपको सिंपल से क्या करना है, कनेक्टिंग एंड शेयरिंग के ऑप्शन में आपको चले जाना है। उसके बाद में आपको पोर्टेबल Hotspot का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपल से इसके ऊपर टैप करना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वन टाइम Data limit. ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। ठीक है, जैसे ही क्लिक करोगे अब आप यहाँ पर देख सकते हो वन टाइम Data limit, आप अपनी Data limit set कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या होगा, इस ऑप्शन को ऑन कर लेना होगा। उसके बाद में आपको साइज पर जाना है। ठीक है, तो अब आप देख सकते हो इसके अंदर प्री इंस्टॉल आती है पचास एम बी, सौ एम बी, एक सौ पचास एम बी और दो सौ एम बी। अगर आपको पचास एम बी, सौ एम बी, एक सौ पचास, दो सौ देनी है तो आपको सिंपल से इस पर क्लिक कर लोगे तो ये लिमिट सेट हो जाएगी। अगर आपको कस्टम अलग देनी है, पाँच सौ देनी है, कुछ ज़्यादा ही देनी है, तो आपको कस्टम के ऊपर क्लिक करना होगा। और आप यहाँ पर जैसे कि मैं कर लेता हूँ साढ़े पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ पचास एम बी मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। जैसे ही आप इस पर ओके करोगे तो आप देख सकते हो अब ये पाँच सौ पचास एम बी हो गई। अब आप किसी को Hotspot दे रहे हो तो वो यूज़ करेगा तो पाँच सौ एम बी तक तो वो यूज़ कर सकता है, क्योंकि आपने लिमिट दे दी है उसकी। ठीक है, साढ़े पाँच सौ एम बी आपने लिमिट दे दी, यहाँ तक वो यूज़ कर सकता है। इससे अगर ज़्यादा वो यूज़ करेगा तो अपना मोबाइल का Hotspot ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा, उससे आगे वो ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकता। अगर आप इसको ऑफ रखते हो इसको, तो वो कितना भी यूज़ कर सकता है जब तक आप अपना Hotspot ऑफ नहीं करो, जब तक वो इसको डाटा का यूज़ कर सकता है। ठीक है, तो ये आप सेटिंग मतलब आप ज़रूर ऑन रखिए, क्योंकि इससे आपके लिए सेफ्टी ही है। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को SBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं ऐसा कोई न्यू वीडियो बनाऊँ तो आपके पास नोटिफिकेशन मिल सके। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।